हाँ जी, एक खुशखबरी है सिर्फ लड़कों के लिए और कुछ अंकल लोगों के लिए। बात यह है कि वो जो देश है ना, थाईलैंड, मतलब बैंकॉक वगैरह, पटाया, फुकेट, उनका एक टूरिज्म डिपार्टमेंट है। उसने बोला है कि आज के बाद कोई भी बंदा हमारे देश में आएगा तो मिनिमम 30 दिन के लिए रुकेगा ही रुकेगा। मतलब अगर वहां जाएंगे तो 30 दिन तो रुकना ही रुकना है। <laughs> है कि नहीं? खुशखबरी नहीं है, खुशी की खबर नहीं है, पूरी खुशी की लहर है ये पूरी एक। वो लोग कह रहे हैं हम अपना टूरिज्म रिवाइव कर रहे हैं, कुछ नहीं, लालच दे रहे हो बस हमको, और कुछ नहीं है। मतलब ये thailand tourism वाले क्यूट कितने हैं, इनको आज तक यही लग रहा है कि इनके देश में जो लोग आ रहे हैं वो भैंचो टूरिज्म के चक्कर में आ रहे हैं। ऐसे इंडिया से 20-20 तन्हा लौंडों का ग्रुप इंडिगो की इकोनॉमी में किसी तरह कॉन्ट्री करके पहुंचा है, ऐसे भेड़िया बन के बैठा हुआ है एकदम अटैक मोड में। ऐसे अधेड़ उम्र के अंकलों का झुंड इनके देश में चर्च देखने आ रहे हैं। कुछ मनते मांगी हुई थी अंकल लोगों ने जो थाईलैंड के मंदिरों में पूरी हो रही है जा जाके। टूरिज्म, मैं आपको बता रहा हूँ, थाईलैंड जो फ्लाइट जाती है उसके अंदर जो अंकल और ये जो लौंडे जो भरे, इतने भरे बैठे होते हैं ये अंदर से कि गलती से भी इनसे आगे एक बार एयर होस्टेस पूछ लेना कि सर सैंडविच, तो कहते नहीं नहीं नहीं, अब वहीं जाके कराएंगे। वो कहती है ऐसा मैं मसाज की बात नहीं, मैं खाने वाले सैंडविच की बात कर रही थी। 35,000 फीट पे तो बख्श दे हम लोग को। लेकिन ठीक हुआ, मतलब अच्छा डिसीजन है, क्योंकि मैं अपनी मम्मी से रिक्वेस्ट करके जाऊंगा कि मम्मी बस 4 दिन के लिए जा रहा हूँ, और चला जाने देंगी वो। वहां से चौथे दिन फोन कर दूंगा कि मम्मी हम तो वापस आना चाहते हैं, यहाँ की गवर्नमेंट हमें नहीं आने दे रही है। कह रही है अब आप लोग आए हो तो 30 दिन रुक के जाओ, ठीक से सारे चर्च देख के जाओ, एक एक करके रुको, बल्कि हर चर्च में एक दिन। मैं सोच रहा था कि ये डिसीजन तो ले लिया इन लोगों ने, लेकिन ये झेल लेंगे हमको 30 दिन। मतलब हम अपने आप को भी 30 दिन लगातार झेल नहीं सकते। मतलब हम नशे इसीलिए करते हैं कि थोड़ी देर के लिए अपने से दूर हो सके। हमारे खून के सगे रिश्तेदार हैं, उनके यहाँ भी अगर हम शाम को कभी चाय पे जाते हैं ना, तो वो भी ये नहीं हमसे कहते कि भाई आज रात यहीं रुक जाओ। 2 घंटे बाद उनकी आंखों में नजर आ रहा होता है कि भाई चाय समोसे तक थी रिश्तेदारी, अब निकलो पैच तुम लोग। वो जो बिजनेसमैन अपनी बीवियों को झूठ बोल बोल के नहीं जाते थे कि बिजनेस ट्रिप पे जा रहे हैं, वो अब 30-30 दिन के लिए जाएंगे ट्रिप पे, हैं, पागल हो जाएंगे बिजनेस कर करके। और उनकी बीवियां हैं मोहल्ले में ऐसे चौड़ी होकर बोलेंगे कि हमारे ये तो बिजनेस के सिलसिले में फॉरेन जाते ही रहते हैं। बैंकॉक, भोली बीवियां बेचारी। मैं तो कह रहा हूँ जितने भी मेरे साथ लौंडे हैं जो मुझे फॉलो करते हैं, हम लोग चलते हैं सब लोग इकट्ठे बैंकॉक चलते हैं, भाई लोग सारे इकट्ठे। नहीं प्रॉब्लम ये जाएंगे कैसे, छोड़ेगा सोनू सूद से बोले क्या पता छुड़वा दे हम लोग को, एक बस भर के जाते हैं, उसको कहते हैं छुड़वा दे भाई, चलते हैं सब लोग। मैं कह रहा हूँ कि जितने भी कमिटेड लड़के हैं वो अपनी गर्लफ्रेंड्स को झूठ बोले कि कोई मन्नत मांगी हुई थी वो जा रहे हैं। जो भी हस्बैंड्स हैं वो अपनी बीवियों को झूठ बोले कि बिजनेस ट्रिप आ गई है। और जो सिंगल लौंडे हैं उनको किन को जवाब देना है, हम लोग तो बस अपना झोला उठाएंगे और चल देंगे, क्या दिक्कत है।